जै हिन दोस्तों सागत आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए आपर हिंदी साहित की बहुत ही महत्तपुन कॉस्चन आंसर यह अपना प्रेक्टेस टेस्ट साथपा है अपनी यहाँ पर भूत ही महत्तपुन कॉस्चन कवर करें अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब करना बेल आइकन दबाएं ओल पर क्लिक करें ताकि ओल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप कहां तक पहुंचे जादा इस जादा वीडियो को सेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें आज का अ आंसर इपंती बताना है किसकी इपंती है तो आपका यहाँ पर सही आंसर विकल्प नंबर सी सदा सुकलाल नियाज आपका यहाँ पर सही आंसर विकल्प नंबर सी अंगला कॉस्चिन क्या है देखे मुंसी की उपादी किसे मिली हुई थी आंसर बनता है आपसे तो आप नमबर D, यानि की सदल मिस्र, सदल मिस्र आपका यहाँ पर सही आंसर है, लाल चंदरी का रचिना किसकी है, लाल चंदरी का रचिना बताने है, कौस्च नमबर 3 का सही आंसर, ललू लाल सदल मिस्र या सदा सुख लाल या इंसा अल्ला खा, तो आपका सही आंसर है, कौस्च न पर पूचा गया है उदैभान चरित किसकी रचिना है तो question number 4 का आपका जो सही answer है क्या है right answer question number 4 का तो आपका B यहाँ पर right answer है यानि कि इंसा अल्ला खा की जो है रचिना है उदैभान चरित अंगले question क्या है देखे आगरा से निकलने वाला बुद्धी प्रकास सापताहिक पत्र किसने निकाला था राजा लक्षमन सें या राजा सिप्रसास सितारी हिंद सदा सुखलाल या सदल मिस्र यह आपकी चार विकल्प है question number 5 है और 5 का जो सई answer है आपका वह है यहाँ पर आपका right answer विकल्प number C right answer है सदा सुखलाल आपका यहाँ पर सई answer है सदा सुखलाल आपका सई answer है विकल्प number C right answer है अंगले question क्या है तो देखिए स्याम सुंदर दास ने हिंदी गद्ध की क्रम में निम्न कूर रखा तो बताइए यहाँ पर question number 6 है और 6 का सही answer क्या है स्याम सुंदर दास ने हिंदी गद्ध की क्रम में निम्न को रखा तो 6 का सही answer आपका यहाँ पर जो right answer है विकल्प नमबर भी है इंसा अलना खा सदल मिस्त्र ललू लाल और सदा सुक लाल यह आपका right answer विकल्प नमबर भी आपका सही answer य किस भक्त कभी ने माना है कभीरदास रेयदास सूरदास तुलसीदास यह चार विकल्प दे गए हैं question number 7 है अपने यहाँ पर और 7 का आपका जो right answer है विकल्प नमबर आपका यहाँ पर D right answer है बिलकुल सही D जिनों ने बताया है उनका यहाँ पर सही answer है अंगला question क्या है किस कोटी में केवल एक हीरा से भक्ती रस का प्रधान ने है तो किस कोटी में question number 8 का सही answer बताना है किस कोटी में केवल एक हीरा स भक्ती रस का प्रधान है राम काब्बे, कृष्ण काब्बे, संतिकाब्बे, असूपी काब्बे तो question number 8 का आपका जो सही answer है विकल्प नमबर B आ मानिकी कृष्ण का पर आपका यहां पर सही आंसर है कृष्ण का पर राइट आंसर है अंगला कॉस्चन क्या है तो देखे ए रहा आपका अंगला कॉस्चन सखी भावनासी राम भक्ती में रसेक्ता का समाविस करता किसी माना जाता है तो किसी माना जाता है यह आपके लिए य का सही आंसर है अंगला question है राजिस्तानी बुंदेली भोचपुरी अर्वी फार्सी संस्कृत के सब्दों का एक सांथ प्रियोग किस रचिना में दिखाई पड़ता है वह रचिना बताना है जिसमें इतने सारे सब्दों जो है राजिस्तानी बुंदेली भोचपुरी अर्व फार्शी संस्क्रिट के सब्दों का एक सांथ प्रियोग दिखाई पड़ता है तो question number 10 का सही answer है आपका रामचरित मानस विकल्प number D आपका यहाँ पर सही answer है रामचरित मानस में अंगला question है तुलसी इंदास की किस रचिना में कोई इती ब्रत्य नहीं है केवल एक भक्त का आत्मने वेदन है यह आपके लिए बताने किस रचिना में कोई इती ब्रत्य नहीं है केवल एक भक्त का आत्मने वेदन है तो question number 11 का राइट आंसर एक यानिकी बिनाए पत्त्री का आपका सही answer है अंगला question है question number 12 यहाँ पर पूँचा क्या है रितिक रंत कारों के लिए अनुकर्णिय किरती इनमें से कौनसी थी यह बताना है कौनसी थी रामचंद्री का रसमन्जरी का विप्रकास साहित दरपन तो 12 का सही answer भी राइट आंसर होगा रसमन्जरी रसमन्जरी आपके हाँ पर सही answer है रसमन्जरी राइट आंसर है question number 13 क्या है question number 13 रसवादी आचार चिंतमनी का पूरा नाम क्या था तो चिंतमनी का पूरा नाम बताना है question number 13 है चार विकल्ब भी आप कहाँ पर दियेगा है चिंता मनी, चिंता मनी, सर मा, चिंता मनी, मिस्र, चिंता मनी पिर्च्र पाठी तो question number 13 का सहिई आंसर चिंता मनी तरपाठी विकलब नंबर D आप कहें पर सहिँ आंसर है अंगले question क्या है? देखे घना नंद केसे मगल बातstवाई के दरवार में मीर मुन्सी थे तो मीर मुन्सी थे तो केसे मुगल वास साहे के दर्मार में यह आपके लिए यहाँ पर बताना है मीर मुन्सी थे तो यह आपका यहाँ पर जो सही आंसर है question number 14 का विकल्प number B आनिकी मुहम्मद साहे रंगीला आपका सही आंसर है अंगला question क्या पूँचा गया है किसके प्रेम बंडन में प्रेम लोकेक बासना से उपर उठकर अपने ओदात्ते स्वरूप को ब्यक्त करता हुआ जो है विर्स जनिन हो गया है question number 15 का सही आंसर आपका यहाँ पर जो right answer है वहें बताना है तो 15 का राइट आंसर है रस खान रस खान यानिकी विकल्प number C आपका यहाँ पर सही आंसर है question number 16 यहाँ पर पूँचा है माक्सवादी विचाधारा से ओध प्रोथ किस युग की कवीता रही है तो किस युग की कवीता रही है यह आपके लिए बताना है question number है आपका यहाँ पर 16 16 का सही आंसर यहाँ पर क्या है मक्सवादी विचाधारा से ओत प्रोत किस युग की कवीता रही है सोला का राइट आंसर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है छाया बादो तरीन युगीन जो है आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर डी राइट आंसर है कॉस्चन नंबर 17 क्या पूँचा गया है भारतेंदू के बाद बिरिज भासा और खड़ी बोली का प्रियोग किस कभी न क्या है भारतेंदू जी के बाद में बताना है कॉस्चन नंबर 17 का राइट आंसर क्या है सत्रा का सही आंसर तो सत्रा का आपका जो सही आंसर है वह है विकल्ब नंबर आपका ये एक हरिवाद हरिवाद आपका यहाँ पर सही आंसर है अंगला कॉस्चन क्या है तो देखे ए रहा आपका अंगला कॉस्चन किस का विकरंथ में गोपिया बिरहनी नहीं अपितु सतक आपका विकल्प नंबर C right answer है C right answer है बिल्कुल सही बहुत बढ़ी या अंगला question है क्या है आदुने कभियों में किस की काब में B रस की प्रधानिता है किस की काब में B रस की प्रधानिता है ये बताने question number 19 का सही answer 19 का सही answer सिया रामसरन गुपते स्याम नाराण पांडे गुरु भक्त से भक्त या इनमें से कोई नहीं तो 19 का सही answer है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर B आनिकी स्याम नाराण पांडे आपका right answer है अंगला question है रामधारी से दिनकर का निधन कब हुआ इनका जो निधन हुआ था कब हुआ था ये आपके लिए बताना है निधन कब हुआ था दिनकर जी का तो आपका 20 का right answer क्या है विकल्प नंबर D यानिकी 1924 आपका यहाँ पर सही answer है अंगला question क्या है देखिए अंगला question आपसे पूँचा क्या है question number 21 क्या पूँचा क्या है प्यार का बल्ब फ्यूज हो गया उपनाम का प्रियोग के साहितिकार बाद में बिसेस रूप से उपलब्द है फिरकती बाद में या नकेन बाद में नई कवीता में या प्रियोग बाद में question number 21 है और 21 का सही आंसर है आपका यहां पर विकल्ब नमबर डी आनि की प्रियोग बाद आपका यहां पर सही आंसर है अंगला question है जैबर्धन किस प्रकार का उपन्यास है जैबर्धन question number 22 का राइट आंसामाज एक एतिहासिक राजनेतिक धार्मिक यह आपके चार विकल्ब यहां पर दे गए है question number 22 का सही आंसर होगा आपका विकल्ब नमबर सी आनि की राजनेतिक राजनेतिक right answer अंगला question है सुद्ध्य अथार्थवाद का नुरूपन किसकी नाटकों से माना जाता है question number 23 का सही आंसर बताइए स्वध्य अथार्दबात का निलूपन किसकी नाटकों से माना जाता है लक्ष्मी नारान मिस्र, लक्ष्मी नारान पांड लाल या लक्ष्मी या उदै संकर भट्ट या जै संकर प्रसाद यह आपकी चार विकल्प है, कॉस्चिन नमबर तेज का सही आंसर बताना है तो तेज का विकल्प नमबर एक, लक्ष्मी नारान मिस्र आपके हैं पर सही आंसर है अंगला कॉस्चिन क्या है, किस नाटक कार पर इप्सन और सा का सरवधिक प्रभाव है तो किस नाटक कार पर बताना है कॉस्चिन नमबर 24 का सही आंसर क्या होगा अंगला कॉस्चिन क्या प मुण्छा क्या है, रेडियू रूपा के किस भेद में हास्य और ब्यंगे के माध्ध्यम से किसी मार में घटना की एक जलक प्रस्तोत की जाती है तो रेडियो रूपक के किस भेद में हास से और ब्यंगे के माध्धम से किसी धार में घटना की एक जलक प्रस्तुत की जाती है तो 25 का सही आंसर आपका D यानि की प्रहसन प्रहसन आपका यहाँ पर सही आंसर है अंगला कॉस्चिन क्या है रासलीलाओं का भारत के किस सहरों मे जादा सबसे जादा प्रिचलन है बिहार, पंजाब, आगरा या मत्रा तो 26 का सही आंसर आपका यहाँ पर है क्या है राइट आंसर विकल्प नंबर D यानि की मत्रा आपका सही आंसर है अंगला कॉस्चिन क्या है किस राज में नो टंकी लोग नाट्टे का प्रिचलन जो है सबसे कम है यह आपके लिए बताना है बिहार या पंजाब या रियाना या उत्तर प्रिच कॉस्चिन नंबर 27 का सही आंसर है बिहार विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है बाल साहित में सरश्था कौन है यह बताना है तो 28 का राइट आंसर है आपका विकल्प नमबर B आनिकी रामरक्ष ब्यानिपूरी राइट आंसर है जिन दोनी चिन्हों द्वारा मनुस्ते परस पर बिचार भी निमय करता है उसके समिष्टी रूप को भासा कायते हैं किसकी परिभासा है ये परिभासा बताने बहुती मतपुन कौशन है ये परिभासा किसकी है तो बताई कौश्चन नमबर 29 का सही आंसर 29 का राइट आंसर बताना है तो 29 का एक आपका राइट आंसर है बाबू राम सक्सेना 29 का विकल्प नमबर एक अंगला कौश्चन क्या है देखिए ए रहा आपका अंगला कौश्चन लोहे की दीवार के दोनों और किसका लिखा हुआ यात्रा बिर्तान्त है लोहे की दीवार की दोनों और किसका लिखा हुआ यात्रा बिर्तान्त है एसपाल जैनेंद कुमार राहुल सांकृतने रामरक्ष बेनिपृरी question number 30 का सही answer विकल नमबर एक यानिकी एसपाल एसपाल आपका सही answer है प्रतवी राज रासु कितने प्रष्टों का ग्रंत है कितने प्रष्टों का बताना है प्रष्टों का ग्रंत है ये बताना है तो question number 31 का सही answer क्या है एक तेस का सही answer डी आनिकी पच्चिस सो पच्चिस सो आपका सही आंसर अश्ट चाप के कवियों में सूरदास के नुए बाद किस का हिस्तान है अश्ट चाप के कवियों में सूरदास जी के बाद किस का हिस्तान है किर्शनदास कुमबंदास चतरवजदास या नंददास तो 32 का सही आंसर आपका यहां पर विकल नमबर D राइट आंसर है नंददास नंददास आपका सही आंसर दूदास जी के बाद नंददास अंगला कॉस्चन क्या है तो देखिए यह रहा आपका अंगला कॉस्चन यहां पर कॉस्चन नमबर 33 बलवाचार जी से दीख्षा लेकर गोबर्दन पर स्रीनात जी के मंदर में कौन सा किर्टन करने लगे यह बताना है आपके लिए क्या होगा यहां पर राइट आंसर तो देखिए बलवाचार जी से दीख्षा लेकर गोबर्दन पर स्रीनात जी के मंदर में कौन किरतन कंने लगे, टो कोन कंने लगे ते किरतन, तो बढ़े टेतिस का सही आंसर आपका B, आनिकी सूरुधास बिकल्प नमबर B आपका राइट आंसर है, एंगला क्उस्चन है, भारते अंदू मंडल में कौन सामिल नहीं है, नहीं है, सामिल नहीं है पॉछा है, तो कौन अपरते ही। बंडल में सामिल 24 आपका विकल्प नंबर डी आनिकी राजा से उपरशाद से तारी हिंद आपका यहां पर सही आंपर विकल्प नंबर डी अंगला कॉस्चन है कौन स्वचंद धारा के कभी नहीं मानी जाती देखिए इसमें भी आपसे नहीं मानी जाती पूचा है तो कौन नहीं मानी जाती है नरेंदर सर्मा सिया रामसरन गुप्त स्थबत्र कुमारी चौहान दिन कर ये चार विकल्प है कॉस्चन नमबर 35 का सही आंसर बताना है 35 का राइट आंसर विकल्प नमबर एक नरेंदर सर्मा अंगला कॉस्चन बहुत धर्म का के अंदर क्या है ये आपके लिए बताना है कॉस्चन नमबर 36 का सही आंसर तो बहुत धर्म का के अंदर क्या था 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 बताना है तो क्या था तो 36 का सही आंसर है आत्मे सुद्धी आपका सही आंसर है आत्मे सुद्धी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर question number 37 क्या है 37 का राइट आंसर यहाँ पर बताईए सभी लोग तुलसी दास को उत्तर भारत का मीरुदंड किसने कहा है तुलसी दास को question number 37 का सही आंसर है आपका राइट आंसर आपका सही आंसर आपका राइट आंसर है अगला question है पदमावत की कथा कुल कितने खंडों में है इसकी जो कथा है वाई कुल कितने खंडों में है यह आपके लिए बताना है तो आपका है आपका राइट आंसर है 38 का विकल्ब नमबर B लानि कि आपका राइट आंसर है सूपी चाधना की अब अस्ताओं में कौन नहीं है नहीं है बताने है आपके लिए तो कौन नहीं है यह बतायी question number 49 का सही आंसर 49 का सही आंसर बताना है 49 का D नजाकत आपका है यहां पर सही आंसर है नजाकत आपका सही आंसर होगा पदमाबत कथा का विभाजन किस रूप में हुआ है यह बताना है सभी लोग वीडियो को लाइक अबस तिकल लेंगे जिन्हों नहीं अभी तक नहीं किया है और question number 40 का सही आंसर भी राइट आंसर है नजाकी खंड में पदमाबत कथा का विभाजन किस रूप में हुआ है खंड में आपका यहां पर सही आंसर है सूर दास पर किस पौरान गरंत का प्रभाव है तो question number 41 का सही आंसर बताईए क्या है यहां पर इसका सही आंसर महत्त पूर कॉस्चन है question number 41 सूर दास पर किस पौरान गरंत का प्रभाव है तो स्री मत भागवत आपका यहां पर सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहां पर सी राइट आंसर है भिरमरगीत की रचना का उद्दे से क्या है इसकी उद्दे से बताना है तो भिरमरगीत की रचना का उद्दे से सगोण पर निर्गोण की विज़ाए ज्यान पर भक्ती की विज़ाए गोपियों का बिरहे चित्रन या भक्ती पर ज्यान की विज़ाए यह आपकी चार विक 43 का सई आंसर क्या है तो 43 का सई आंसर है मलुक दास है मलूक दास आपका है här राइट आंसर है 1760 आपका यहां पर सही आंसर है उत्तर मद्यकाल का दूसरा नाम क्या है भक्तिकाल सिंगार या बीर या करुण का तो यह आपके चार विकल्प देगा है question number 45 का सही answer बताना है उत्तर मद्दिकाल का दूसरा नाम जो है question number 45 का आपका भी right answer है आनकी उत्तर मद्दिकाल का दूसरा नाम सिंगार अंगले question क्या है विद्यापती का जन्म किस ECB सन की आसपास हुआ था किस ECB सन की आसपास हुआ था Q4 का सही आंसर बताना है, तो 40 का सही आंसर है आपका यहाँ पर, क्या है right answer, 40 का महत्पुन Q4 है और आपका सही आंसर विकल्प नंबर 11360, अंगले Q4 क्या है, किस राजा की म्रत्यू के बाद विद्या पती नरासरित घुमते रहे, तो कर्मा दित्ते या देवा दित्ते, गलिस या इनमें से कोई नहीं यह आपके चार विकल्ब है question number 48 का सही answer बताना है किस राजा की म्रत्यू के बाद विद्यापती नरास्रित घुमते रहे 48 का आपका यहाँ पर right answer है C यानिकी गलिस्वर गलिस्वर आपका सही answer अंगला question क्या है सूफी सब्द की उत्पत्ति के सब्द से हुई है सफा सूफ सूफियाना या साफ तो आपका यहाँ पर right answer है उननचास का B यानिकी सूफ आपका यहाँ पर सही answer है अंगला question क्या है question number 50 आप से यहाँ पर पूँचा गया है बिरमर गीत सूफ की किस गरंत का अंस है तो यह आपके लिए बताना है तो आपका यहाँ पर सही answer क्या होगा उनका सही आंसर है, तो इस परकार अपनी हाँ पर बहुत ही महत्वपण question complete हुए, क्यांसा लगा ये वीडियो आप comment में जरूँ बताएं, अगर आप चैनल पर पहली बार आएं, तो चैनल को subscribe कर लें, well icon दबाएं, all पर click करें, ताकि all वीडियो की जानकारी आप कहां तक भूलें, तो सभी लोग वीडियो को like अबस्ते कर लें, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिन